Bihar Live 7 खबर की तह तक। Jehanabad लोकसभा सीट को लेकर RJD ओवर कॉन्फिडेंस में है या फिर नेताओं में नहीं बन पा रही है बात, यह बात जहानाबाद के लोग जानना चाहते हैं कि Jehanabad लोकसभासीट को लेकर RJD ओवर कॉन्फिडेंस में है, 2019 की गलती को फिर से दोहराने के लिए तैयार है, या फिर जो यहाँ के विधायक हैं, जो एमएलसी हैं और जो अन्य नेता हैं, उन लोगों में बात नहीं बन पा रही है, समन्वय नहीं बन पा रहा है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये बात जहानाबाद के चाय के दुकान पर चर्चा हो रहा है कि चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी का जिस तरीके से विरोध देखने को मिला, उसके बाद RJD इस सीट को मतलब जीता हुआ सीट मानने लगी है। जहानाबाद लोकसभा क्षेत्र जो है RJD मान के चल रही है कि हम जीत चुके हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि शुरुआती रुझान और धीरे-धीरे जो परिवर्तन हो रहा है उसमें बहुत कुछ बदल रहा है। शुरुआती दिनों में जितना चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी का विरोध था, उस विरोध में गिरावट दर्ज होने लगा है, या फिर कह सकते हैं कि जो लोग विरोध कर रहे थे वो लोग अरुण कुमार और आशुतोष की तरफ शिफ्ट होने लगे हैं। हम 2024 लोकसभा चुनाव की बात करें उससे पहले हम जरा एक बार पीछे लेके चलते हैं 2019 लोकसभा चुनाव पर। 2019 लोकसभा चुनाव में शुरुआती दिनों से ही यह मतलब लगने लगा था कि सुरेंद्र यादव चुनाव जीत रहे हैं, RJD के उम्मीदवार यहां से बड़े अंतर से चुनाव जीतेंगे। और उस समय अगर आपको याद होगा, किसी भी RJD नेता से मिलते होंगे तो यही कहा जाता होगा कि एक लाख डेढ़ लाख वोट से चुनाव जीत रहे हैं। लेकिन अंततः क्या हुआ था? अंततः हुआ यह था कि जहानाबाद जो कि भूमिहार बनाम यादव की सीट है, वहां से चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी लोकसभा चुनाव जीत गए, सांसद बने। इस बार फिर से जब चुनावी मैदान में चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी को टिकट मिला तो विशेष वर्ग मतलब भूमिहार जाति विरोध करना शुरू किया और विरोध का स्वर बहुत तेज है, अभी भी तेज है। लेकिन इसी का मतलब कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि दुष्परिणाम RJD पर भी दिख रहा है। RJD कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में इस बार फिर से दिखाई दे रहा है, जिस तरीके से ओवर कॉन्फिडेंस में 2019 में दिखाई दे रहा था। हम आपको जरा बताते हैं कि ओवर कॉन्फिडेंस की बात जहानाबाद के चाय की दुकान पर क्यों हो रही है। हाँ, इसके पीछे कई रीजन है। जहानाबाद में सुरेंद्र प्रसाद यादव को टिकट मिला, तब राबड़ी आवास पर विरोध हुआ। राबड़ी आवास पर जो विरोध की वीडियो थी उसे आप देखे ही होंगे, आप जान ही रहे हैं कि कौन लोग विरोध कर रहे थे। पंचायत जनप्रतिनिधि के गया एमएलसी जो रिंकू कुमार हैं, उनको लेकर क्यास लगाया जा रहा था कि टिकट मिलेगा, टिकट नहीं मिला। राबड़ी आवास पर जो विरोध हुआ था उसे आप देखे होंगे। लेकिन जब सुरेंद्र यादव को टिकट मिला तो कोई भी बड़ा मतलब कह सकते हैं कि बैठक, मतलब जो इंडिया गठबंधन के लोग हैं, उन लोगों तक एक बड़ा संदेश अभी तक नहीं दिया गया है। बल्कि जहानाबाद के विधायक कुमार कृष्ण मोहन उर्फ सुदय यादव हों, मखदुमपुर के विधायक सतीश दास हों, गया के एमएलसी रिंकू कुमार हों, या फिर अन्य जो इंडिया गठबंधन के लोग हैं, वो लोग आपको पूर्णिया में दिखाई दे रहे होंगे, तेजस्वी यादव के मंच के इर्द गिर्द दिखाई दे रहे होंगे, सारण में दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन जहानाबाद में अभी तक कोई बड़ा मतलब कह सकते हैं कि संदेश नहीं दिया गया है। और एक बड़ा परिवर्तन भी अरुण कुमार के चुनावी मैदान में उतरने को लेकर जैसे ही बात सामने आई है, उसके बाद बड़ा परिवर्तन भी देखने को मिल रहा है। जो भूमिहार जहानाबाद में चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी का विरोध कर रहे थे, वो भूमिहार अब अरुण कुमार के साथ लगने लगे हैं। कुछ जो युवा वर्ग के लोग हैं वो आशुतोष कुमार के साथ लगने लगे हैं। तो वहीं चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी विरोध झेल झेल कर अकेले गांव-गांव में जा रहे हैं, लोगों की शिकवा शिकायत सुन रहे हैं। और एक कहावत है ना कि अगर आप कितना भी नाराज हो जाएं, आप कितना भी नाराज रहें, और अगर आपके पास वो आदमी आ जाता है, माफी मांग लेता है, अपना गलती स्वीकार कर लेता है, तो आप कुछ देर के लिए उसे माफ करने को तैयार हो जाते हैं। कुछ स्थिति ऐसा ही है। जहानाबाद के सांसद चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी गांव-गांव जा रहे हैं, अकेले जा रहे हैं और लोगों से शिकवा शिकायत दूर कर रहे हैं, जबकि RJD के जो नेता हैं वो यहां से बाहर प्रचार कर रहे हैं। बाहर में क्या प्रचार कर रहे हैं, कैसे प्रचार कर रहे हैं, वो तो बात की बात है, लेकिन जहानाबाद में अभी तक कोई बड़ा संदेश नहीं दिया गया है। जहानाबाद में ऐसे भी सुरेंद्र प्रसाद यादव का कोई आवास नहीं है, कोई निश्चित ठिकाना नहीं होता है। चुनाव के समय ही वो मतलब एक्टिव बहुत ज़्यादा नजर आते हैं, लेकिन अगर सुरेंद्र यादव अकेले लोकसभा चुनाव में घूमना शुरू करेंगे तो संभव नहीं है कि क्षेत्र के हर गांव में घूम जाएं, हर लोग तक पहुंच जाएं। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि जो चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी से नाराज जो लोग थे, वो लोग या तो अरुण कुमार की ओर शिफ्ट कर रहे हैं, या तो आशुतोष कुमार की ओर शिफ्ट कर रहे हैं, या फिर अन्य जो उम्मीदवार हैं अरुण कुमार, आशुतोष कुमार और मतलब अन्य उम्मीदवारों के साथ जुट जाता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ का मतलब फिर से समीकरण जो है एनडीए बनाम इंडिया गठबंधन का हो जाएगा। पप्पू यादव पूर्णिया में चुनाव लड़ रहे थे, आप देख ही रहे थे कि कितना मुश्किल सफर है। हालांकि पप्पू यादव वहां चुनाव निकाल भी सकते हैं, लेकिन पप्पू यादव वाली स्थिति जहानाबाद में तो नहीं है। ऐसे में जहानाबाद में जो उम्मीद मतलब कह सकते हैं कि भूमिहार जाति के लोग जो विरोध कर रहे थे। कुछ हमारे जानकार हैं जो चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी को हराने के लिए तन मन और धन से लगे हुए थे, उन लोगों का रुझान जो है अब बदलने लगा है। अरुण कुमार पिछले दिन जहानाबाद आए और कई लोगों से मुलाकात किए, खास करके भूमिहारों से मुलाकात किया और उस मुलाकात के बाद जो भूमिहार नाराज था वो भूमिहार अरुण कुमार के तरफ शिफ्ट होना शुरू हो गया है। ऐसे में चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी अगर अति पिछड़ा कार्ड खेल जाते हैं, जिस तरीके के कयास लगाए जा रहे हैं, और मोदी का मैजिक जरा भी मतलब सर चढ़कर बोल देता है, मोदी का मैजिक अगर जहानाबाद में कायम रह जाता है तो सुरेंद्र यादव को मुश्किल हो जाएगा। ओवर कॉन्फिडेंस हार का कारण भी बन सकता है। सुरेंद्र यादव को अब अखाड़ा बनाना होगा, उस अखाड़े को जिससे वो जीतकर संसद तक पहुंच जाएं। अगर नहीं अभी संभले तो समझिए कि धीरे-धीरे सफर जो है मुश्किल होगा। आम जनमानस में संदेश देना मुश्किल होगा कि RJD के कौन विधायक आपके साथ, कौन विधायक आपके विरोध में, कौन नेता आपके साथ, कौन नेता आपके विरोध में। एक बड़ा संदेश देने की जरूरत अभी राजद को आ पड़ी है। जब से अरुण कुमार की एंट्री हुई है तब से यह जो है सीधा आप मान लीजिए कि RJD के लिए सफर जो है मतलब मुश्किल हो रहा है। हम इस बात को मानते हैं कि माले का जो वोट है वो वोट बढ़ा है, इंडिया गठबंधन का जो वोट है वो मास वोट सुरेंद्र यादव के साथ है। जो चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी का एंटी इनकम्बेंसी का बात है, जो सांसद रहते हुए जो विरोध है उसका जो है फायदा मिल रहा है, लेकिन उसके बावजूद अगर सही समय पर सही संदेश नहीं दिया गया, अगर जनता के बीच में ओवर कॉन्फिडेंस की स्थिति दिखी तो कहीं ना कहीं सुरेंद्र यादव के लिए यह मुश्किल पल हो सकता है। सुरेंद्र यादव, अरुण कुमार और चंदेश्वर चंद्रवंशी के बीच यह त्रिकोणीय मुकाबला तो नहीं होगा, लेकिन एक बहुत बड़ा वोट बैंक अरुण कुमार के आने के साथ अरुण कुमार के साथ भी शिफ्ट होगा और उस बात को ध्यान RJD को देना होगा। अगर RJD ओवर कॉन्फिडेंस में रही तो ओवर कॉन्फिडेंस का स्थिति जो है, जो 2019 में देखने को मिला था, उसका नतीजा फिर से देखने को मिल सकता है। हम पिछले दो लोकसभा चुनाव को कवर किए हैं। 2014 का लोकसभा चुनाव तो मतलब पूरे देश में मोदी का मैजिक था, मोदी मैं था, घर घर मोदी, हर हर मोदी, तमाम तरह के नारे थे और हर युवा मोदी के साथ दिख रहा था। वो लोकसभा चुनाव सुरेंद्र यादव हारे थे, लेकिन उस वक्त जो मतलब जेडीयू के उम्मीदवार थे अनिल सिंह, वो भी वोट काटे थे और बड़ा वोट काटे थे। बहुत महंगा चुनाव हुआ था जहानाबाद का। तब जहानाबाद से सांसद अरुण कुमार चुनाव जीत कर गए थे मोदी के लहर में। लेकिन 2019 का चुनाव जब हुआ तब उस चुनाव में कोई अनुमान नहीं लगा रहा था कि इस बार सुरेंद्र यादव चुनाव हार जाएंगे। खास करके उनके नेताओं में तो एकदम कहिए कि ओवर कॉन्फिडेंस बढ़ा भरा हुआ था कि हम चुनाव डेढ़ लाख वोट से, एक लाख वोट से, जो भी सुरेंद्र यादव के आसपास बैठते थे वो लोग कहते थे कि एक लाख वोट से चुनाव जीत रहे हैं, डेढ़ लाख वोट से चुनाव जीत रहे हैं। लेकिन अंततः हुआ क्या? हुआ कि सुरेंद्र यादव आखिरकार चुनाव हार गए थे। तो जो स्थिति पिछले बार थी, जिस तरीके से चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी का विरोध हो रहा था, उसी तरीके से विरोध आज भी हो रहा है। और जो मजबूत पक्ष था कि जो नाराज भूमिहार हैं, नाराज जो चंदेश्वर चंद्रवंशी से लोग हैं, एनडीए के वोटर हैं, वो डायरेक्ट सुरेंद्र यादव को वोट करेंगे, उसका फायदा मिलेगा। वो अब अरुण कुमार के आने के बाद दिखाई नहीं देगा, क्योंकि एक विकल्प जहां बड़े चेहरे के रूप में अरुण कुमार होंगे, तो वहीं दूसरे तरफ आशुतोष कुमार भी जो है एक बड़ा वोट बैंक, युवाओं का वोट बैंक जो है उनके इर्द गिर्द भी दिख सकता है, या फिर पोल होगा तो उसमें नतीजा के समय जो है पता चलेगा कि युवा जो है वो आशुतोष कुमार को भी वोट देने का काम किया है। ऐसे में अब जो है वक्त आ गया है कि सुरेंद्र यादव को, RJD को एक बड़ा संदेश देने का, एकजुटता का संदेश और ओवर कॉन्फिडेंस जो है उस कॉन्फिडेंस को कमजोर करते हुए जनता के बीच में एक एक नेता को जाने की जरूरत आ गई है। अगर नहीं आएंगे तो कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में जो गलतियां होती है वो गलतियां फिर से दोहराई जा सकती है। Jehanabad के नेताओं को बाहर जाने के साथ साथ Jehanabad पर भी ध्यान देना चाहिए, जो अपने लोग हैं उन लोगों से भी बात करना चाहिए। और जो चाय के दुकान पर मतलब RJD के नेता खड़े हो रहे हैं, बैठ रहे हैं और जो चर्चाएं कर रहे हैं, उन चर्चाओं में भी बदलाव की जरूरत है। नहीं तो ये चर्चाएं जो है ओवर कॉन्फिडेंस वाली चर्चाएं जो है कहीं ना कहीं RJD को कमजोर करता हुआ दिखाई दे सकता है। बहरहाल आप RJD को ओवर कॉन्फिडेंस को लेकर क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, क्या लगता है कि चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी एक तरफा चुनाव हार जाएंगे या फिर कांटे की मुकाबला रहेगी, इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।